Assalamu alaikum children, how are you all? Hope you all are fine and doing very well. Today we will discuss a very important term which is heat. We will know what is heat, how it transfer and how we can measure the heat. आज की क्लास में हम जानेंगे heat क्या होती है, ये कैसे ट्रेवल करती है, इसको किस तरह से मेजर किया जाता है और इसके लिए कौन-कौन से यूनिट्स इस्तेमाल किए जाते हैं। तो बच्चों सबसे पहले बात करते हैं heat क्या होती है। आप अपनी सराउंडिंग में देखें, सर्टन ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं वो बहुत कोल्ड होते हैं और कुछ चीज़ें जो होती हैं वो बहुत हॉट होती हैं। जैसे आपकी कोल्ड ड्रिंक जो होती है वो बहुत ठंडी होती है, इसी तरह से आपकी जो लाइक आपकी टी होती है, आपकी कॉफ़ी होती है, वो बहुत गर्म होती है। तो heat क्या होती है? Heat is a form of energy that travel from hot object to cold object. Heat एक एनर्जी की ही फॉर्म है जो ट्रेवल करती है हॉट ऑब्जेक्ट से कोल्ड ऑब्जेक्ट में। ठीक है, तो बच्चों आपने कभी सोचा है कि आपकी मदर आपको जब चाय का कप देती हैं तो आप उसको कुछ देर पड़ा रहने दें, फिर आप देखेंगे कि चाय का जो गर्म चाय का मग हो वो ठंडा हो जाता है। तो आपने कभी सोचा है कि चाय जो है वो ठंडी क्यों हो जाती है? इस बात को ज़रा गौर से सोचे तो आपको समझ आएगी, गर्म चाय का मग है वो इसी वजह से ठंडा होता है कि उसकी जो heat होती है वो उसकी कोल्डर सराउंडिंग में ट्रेवल कर जाती है। मतलब आपका जो गर्म चाय का मग है उसका जो टेम्परेचर होता है, जो उसकी हॉटनेस होती है वो ज़्यादा गर्म होता है, तो उसकी जो सारी की सारी हॉटनेस होती है वो उसकी सराउंडिंग में डिसिपेट हो जाती है, heat ट्रेवल कर जाती है। इसी वजह से आपका जो चाय का मग होता है वो ठंडा हो जाता है। अब हम बात करेंगे heat को मेजर करने के लिए हम कौन सी टर्म इस्तेमाल करते हैं। किसी भी बॉडी की हॉटनेस या फिर उसकी जो कोल्डनेस होती है उसको मेजर करने के लिए हम एक स्पेसिफिक टर्म यूज़ करते हैं जिसको हम टेम्परेचर कहते हैं। आपके सराउंडिंग में सपोज इस रूम का जो टेम्परेचर है, ठीक है, ये रूम कितना ठंडा या कितना गर्म है, लाइक आपका जो सराउंडिंग इन्वायरमेंट है, जैसे सर्दियों में जो टेम्परेचर होता है वो माइनस में चला जाता है, इसी तरह से गर्मियों में जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा जो है लाइक 36 डिग्री सेंटीग्रेड या 38 या 48 जो है उसको भी वो टच कर जाता है। सो, बात करने का ये मतलब है कि आपकी सराउंडिंग या आपके इर्द गिर्द जितने भी ऑब्जेक्ट्स, जितनी भी चीज़ें पाई जाती हैं उनकी हॉटनेस या कोल्डनेस को आप मेजर करते हैं एज टेम्परेचर। अब मैं बात करती हूँ टेम्परेचर को किस तरह से मेजर करते हैं। हम किसी भी ऑब्जेक्ट के टेम्परेचर को मेजर करने के लिए एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं विच इज़ कॉल्ड थर्मोमीटर। ठीक है, थर्मोमीटर क्या होता है? An instrument which is use to measure the temperature of an object. एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो किसी भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर मेजर करने के लिए इस्तेमाल हो उसको कहते हैं थर्मोमीटर, जैसे आप देख भी सकते हैं।
अब बात करते हैं कि थर्मोमीटर से हम टेम्परेचर को किस तरह से मेजर कर सकते हैं। जैसे आपको नज़र आ रहा होगा, आप सबसे पहले थर्मोमीटर है उसको लें, ग्लास ऑफ कोल्ड वाटर लें, उसके अंदर आप डाल दें। जैसे ही थर्मोमीटर का जो बल्ब होता है वो उस कोल्डर वाटर को टच करेगा तो जो थर्मोमीटर के अंदर मरकरी या अल्कोहल होगी वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है, मतलब वो सिकुड़ जाती है, उसका लेवल जो है वो फॉल कर जाता है। ठीक है, बिल्कुल इसी तरह से अगर आप हॉट ड्रिंक के अंदर थर्मोमीटर को डिप करेंगे तो जैसे ही थर्मोमीटर का जो बल्ब है वो उस हॉट ड्रिंक को टच करेगा तो जो मरकरी और अल्कोहल होंगे वो एक्सपेंड कर जाएंगे, मतलब मरकरी का जो लेवल है वो राइज कर जाएगा। मतलब जब चीज़ों का टेम्परेचर मेजर किया जाता है तो हॉट ऑब्जेक्ट में जो मरकरी और अल्कोहल होते हैं उनका लेवल राइज कर जाता है। इसी तरह से जब कोल्ड ऑब्जेक्ट की टेम्परेचर को मेजर किया जाता है तो उसमें मरकरी और अल्कोहल का जो लेवल होता है वो फॉल कर जाता है। बच्चों बात करते हैं अब यूनिट्स की कि हम टेम्परेचर को किन यूनिट से मेजर कर सकते हैं। आपके लेवल में मैं आपको दो तरह के यूनिट्स इंट्रोड्यूस कराऊंगी। The first one is Fahrenheit scale and the second one is degree centigrade scale. अब बात करते हैं फ़ारेनहाइट है वो कौन यूज़ करते हैं और जो डिग्री सेंटीग्रेड है वो कब यूज़ किया जाता है। जो डॉक्टर होते हैं वो आपका बॉडी टेम्परेचर जब मेजर करते हैं तो वो फ़ारेनहाइट स्केल में मेजर करते हैं, जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा। अब फ़ारेनहाइट को रिप्रेजेंट करने के लिए आप एफ लिखते हैं और उसके ऊपर एक डिग्री डाल देते हैं। ठीक है, इसको इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, इसको इस तरह से लिखा जाता है। इसी तरह से जो डिग्री सेंटीग्रेड होता है वो आपके वेदर का जो टेम्परेचर होता है उसको मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है। Like today temperature is minus seven degree centigrade. ठीक है जी, डिग्री सेंटीग्रेड को रिप्रेजेंट किया जाता है, सी लिखते हैं और उसके ऊपर छोटी सी डिग्री लगा देते हैं, जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा। तो बच्चों आज के लेसन में हमने बात की heat की, टेम्परेचर की, थर्मोमीटर की और यूनिट्स ऑफ टेम्परेचर की। उम्मीद करती हूँ आज का लेसन आपको समझ आया होगा। मज़ीद अंडरस्टैंडिंग के लिए अपनी बुक से हेल्प लीजिए, रीडिंग कीजिए। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।